हमारा अगला विषय है पुरुष निस्संतानता यानी male infertility. पुरुष निस्संतानता को जब भी हम जांचने जाएंगे तो सबसे पहली जांच जो हमारे सामने आएगी वो आएगी सीमन की जांच यानी वीर्य की जांच। अब पुराने ज़मानों में ये देखा जाता था कि पुरुष में सीमन की काउंट सौ मिलियन डेढ़ सौ मिलियन तक हो जाती थी, लेकिन आजकल जैसे जैसे वक्त बीतता जा रहा है ये शुक्राणु की काउंट और कम होती जा रही है और आजकल चालीस से अस्सी मिलियन की काउंट को ही नॉर्मल काउंट माना जाता है। और ऐसा क्यों है? क्योंकि इसकी जिम्मेदारी आज की दौड़ती भागती स्ट्रेसफुल LIFESTYLE, मिलावटी खानपान, प्रदूषण और विभिन्न तरीके के बद अभ्यास जैसे कि शराब की लत, सिगरेट इत्यादि को दिया जा सकता है। अब जब हम वीर्य में शुक्राणु की काउंट्स के बारे में बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली अगर शुक्राणु की मात्रा कम है तो संतान प्राप्ति में बाधा आएगी। तो फिर ऐसी स्थिति में इलाज कैसे हो? अगर आपके शुक्राणु की काउंट बॉर्डर लाइन है यानी पंद्रह से बीस मिलियन की रेंज में है तो उस स्थिति में आईयूआई आपका इलाज बनकर उभर कर सामने आता है। अगर आपके शुक्राणु की काउंट दस मिलियन से भी कम है तो स्थिति में ivf आपका इलाज बनकर सामने आता है। और अगर आपके शुक्राणु की काउंट एक से पाँच मिलियन है तो फिर icsi द्वारा ivf ही आपका इलाज बन सकता है। कुछ पुरुषों में ये भी देखा गया है कि उनके शुक्राणु की काउंट निल है, तो ऐसे केसेस में हमें कई नई तकनीकों का सहारा लेना पड़ता है। पुरुष निस्संतानता के वजहों को जब भी हम जांचने जाते हैं तो एक बहुत कॉमन रिपोर्ट हमारे सामने आती है, वो है निल शुक्राणु की काउंट या फिर अजोस्पर्मिया। अब ऐसे पुरुषों को हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं। पहले वे जिनके अंदर शुक्राणु बनते हैं पर वे बाहर नहीं आते, और दूसरे उनके अंदर ही शुक्राणु नहीं बनते। तो अगर आप पहली कैटेगरी में आते हैं कि अंदर शुक्राणु बन रहे हैं तो उनको कई सर्जिकल पद्धति जैसे कि माइक्रोटेसी, टेसी और टीसा द्वारा आपके शुक्राणु पाए जा सकते हैं और फिर icsi द्वारा आपको प्रेगनेंसी करवाई जा सकती है। लेकिन अगर आपके अंदर ही शुक्राणु की प्रोडक्शन यानी उत्पाद नहीं हो रहा है तो फिर बैंक से यानी डोनर शुक्राणु द्वारा आपका इलाज किया जा सकता है।